दोस्तों आज का वीडियो ब्यूटी र्लेडिड है और इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि एक ऐसी चीज जो आप अगर चेहरे पर लगाते हैं तो जब आप सुबह उठेंगे तो आपका चेहरा glowing गोरा होगा और चेहरे पर से दाग धब्बे बिल्कुल ही खतम हो जाएंगे फ्रेंड्स हम सभी सुंदर और एक बेदाग चेहरा चाते हैं लेकिन हमें कहीं मेहनत के बाद भी काफी मेहनत के बाद भी ये सब नहीं मिल पाता और हम काफी ज़ादा ऐसे परड़क्ट जो काफी कॉस्टली भी होते हैं यूज भी करते हैं उनसे भी हमें ज़ादा फरक नहीं मलता दोस्तों आपको एक चीज बताना चाहती हूँ कि हमारे घर में हमारे किचन में और हमारे आसपास कुस ऐसी चीजे होती हैं जिने अगर हम यूज में लाएंगे तो हमारे दाग धब्बे बिरकुल ही खतम हो जाएंगे हमारा चाहरा सुन्दर और गलोइंग बन जाएगा बेदाग हो जाएगा इसी तरह के कुछ नुसके में आपके साथ आज इस वीडियो में शेयर करने जा रही हूँ सबसे पहला देसी नुसका जो है अगर आप देसी टमाटर के रस को रूई में लगा कर कुछ देर तक अपने चेहरे पर मलेंगी और उसे 15 मिनट तक ऐसा ही लगा कर छोट देंगी और फिर आपको उसे वाश कर लेना है ऐसा कुछ दिनों तक लगातार करने से आपके चेहरे के काले धब्बे मिट जाएंगी सेकेंड जो है वह है दोसों चेहरे पर कच्चे नारेल का पानी लगाने से भी दाग धब्बे हलके हो जाते है नेक्स दोस्तों अगर आप 200 मिली लीटर देसी टमार्टर का रस लेंगी और उसमें थोड़ा नामक जीरा और काले मिर्च मिलाएंगी इसका रोर सुबे सेवन करेंगी तो चेहरे के काले दाग धब्बे हलकी होने लग जाएंगी और धीरे धीरे गाइब हो जाएंगी फोर्थ जो है वो है दोस्तों चेहरे पर महासों की समस्या से सभी परेशान होते हैं जिससे चेहरे की सुंतरता खराब हो जाती है और चेहरे के महासे को ठीक करने के लिए उबले हुए आलो के छिलके को अगर आप चेहरे पर 15 मिनट तक रगड़ेंगी तो इससे आपके पि चमकाना जाते हैं उस पर नीबू को आधा कात लें और उसे चेहरे पर 10 मिनट तक सुबे शाम लें ऐसा लगातार करने से आपकी तुअचा चमकने लगेगी तुअचा दंकदार हो जाएगी चेहरे से दाग धबे खतम हो जाएगी स्किन गोरी हो और ग्लोइंग हो जाएग इसके साथ ही अगर आप नीबू में फिटकड़ी भर कर भी चेहरे पर लगाएंगी तो उसका तो जबाब ही नहीं है आपको बहुत अच्छा बेनेफिट मिलेगा बहुत अच्छा आपको रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा नेक्स्ट है दोस्तो यदि अपनी गर्दन आपकी काली है तो ऐसी स्थिति में अगर आप नीबू को काट लीजिए अपनी गर्दन बर 15-10 मिनिट तक रगणने से आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको आपकी गर्दन की जो कालश्त है उसका कालापन है वो ब आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो हिट के बटन पे क्लिक करें और अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो कोमेंट में लिखें और दोस्तों मैं आज आपके साथ एक बात और शेयर करना चाहती हूं अगर आप मुझसे किसी भी तरह और वीडियो चाहते हैं और ज सब्सक्राइब का बढ़न हैं क्लिक नहीं किया तो जरूर कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगी तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा तो दोस्तों मिलते हैं अच्छी सी इंफोर्मेशन के साथ तब तक गुडबाई स्टे हाओी